हेलो एब्रीवन वेलकम तो बायो वाल्स लाइफ साइंसेज कफी लंबे समय के बाद में आज वीडियो बना रही हुआ है आज हम ब्लॉटिंग टेक्निक का पार्ट पू पढ़ने वाले हैं इस पार्ट पू में हम पढ़ेंगे साधरन ब्लॉटिंग एक वीडियो में हमने य चैनल से हमारे वीडियो से हेल्प मिलती है इस फूर से हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करते हैं तो चलि हम स्टार्ट करते हैं अंगें disagree discuss LIばい Phantache il ब्लॉटिंग कमपास कुछ नहीं, एक कमपास आप लोग सब लोग जानते होंगे, उमीद हम जे, कमपास क्या होता है, कुछ इस तरीके का होता है, जो कि आपको डिरेक्शन बताता है, North, South, East, West, अब आपको ये कमपास क्यों बोला गया है, क्योंकि इसमें इसके वेस पे नाम दी गए, इसी तरीके से आपको नाम मिलेंगे, ब्लॉटिंग कितने टाइप क्यों होती है, कैसी होती है, आपको इसी से देखने को मिलेगा, ये ब्लॉटिंग कमपास है, इसमें, North, East, South, West, ये आप चार पोल मान सकते हैं, तो ये चार पोल है, ठीक है, अब इसमें, North पोल नदर्न ब्लॉटिंग, East पोल पे है, Eastern ब्लॉटिंग, South पोल पे है, Southern ब्लॉटिंग, and West पे है, Western ब्लॉटिंग, गैज ये ब्लॉटिंग सिर्फ इन चार डिरेक्शन्स में ही नहीं है, इसके अलावा भी ब्लॉटिंग है, इनके डिरेक्शन्स की सब डिरेक्शन्स देखने इस हिसाब से आप याद करेंगे ना तो आपके लिए बहुत इजी होगा अब इन दोनों के बीच में आ रहा है तो क्या होगा यह जैसे साउथ और वेस्ट के बीच में आया तो साउथ वेस्टन क्या क्या कामें ब्लाटिंग टेक्निक्स के वह भी मैं बताऊंगी एक जैस्ट ओबर्व्यू दे रही हैं आपको नॉर्थ एंड वेस्ट के बीच में तो नॉर्थ वेस्टन ऐसे ही है मिडिल इस्टर्ण फार इस्टर्ण और फार वेस्टर्ण एंड एक परेटिक मोबिलिटी शिफ्ट एसे यह कुछ टाइप के यहां पर आपको ब्लाटिंग देखने क क्या तो अब हम इस पे देते हैं कि बिचिकली यह बांतिक्निक्स जो है करती गया है मैं इसकी मदत से आप बहचान सकते हैं कि आपका RNA कहा है और आप उसको निकाल सकते हैं Northern Blotting के अलावा इस्टेंड ब्लोटिंग इस्टेंड ब्लोटिंग क्या होती है गाइस इस्टेंड ब्लोटिंग में आप आपको पोस्ट ट्रांसलेशनल मोडिफिकेशन को देखते हैं अभी यह क्या होते हैं समझाते हैं बात करने वाले हैं पोस्ट ट्रांसलेशनल मोडिफिकेशन्स अभी आप सभी को पता होगा कि ट्रांसलेशन क्या होता है ट्रांसलेशन का मतलब होता है कि प्रोटीन का सिंथेजिस जस्ट इमेजिन यह आपका डियने है दबल स्टेंड डियने है इससे बना आरेने RNA के बनने की process को क्या बहूनते हैं ? Transcription अब इस RNA से क्या बनता है ? RNA से बनती है आपकी protein ये हैं आपकी protein protein किस process से बनती है ? Translation अब ये जो प्रोटीन आपकी बनके रेडी होई है ये प्रोटीन ऐज इतधिस फंक्शनल फॉर्म में नहीं होती, इसको फंक्शनल फॉर्म में लाने के लिए आपको कुछ तैयारियां करने पड़ती है, जैसे कि कोई भी प्रोटीन है एस इस यह फार्म है इस फार्म में वो फंक्शनल नहीं होगी कुछ इसमें बॉंडिंग पैटर्न चेंज हो गया कभी कुछ फंक्शनल गृप का एडिशन हुआ जैसे कि कभी फॉस्फेट का एडिशन हो गया कभी किसी और चीज़ का एडिशन हुआ कभी मिथाईल गृप का एडिशन हुआ तो ये जो चीज़े प्रोटीन के ट्रांसलेशन की प्रोसेस के बाद बढ़ रही है इनको बोला जाता है पोस्ट ट्रांसलेशनल मोडिफिकेशन और इनी post-translational modifications को आप किसके तुरू पहचान सकते हैं इसके टरीक जो होती है वो होती है Eastern blotting Eastern blotting के द्वारा आप कोई भी तरीके का अगर post-translational modification हो रहा है आपकी protein में तो उसको बहुत इसली आप पहचान सकते हैं तो ये तो हो गई post-translational modification की बात अब हम वापस आते हैं अपने compass पे हमने क्या देख लिया हमने देख लिया नदरन blotting के बारे में और देख लिया हमने इस्टन blotting के बारे में अब आते हैं अगली blotting technique पे अब है Southern blotting जो कि आज का हमारा टापिक है इसको हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे इस हम DNA को identify कर पाते हैं और DNA को identify करने का प्रोसीजर क्या है यह पूरा ही प्रोसीजर आज के हम वीडियो में पढ़ने वाले हैं ठीक है आगे देखते हैं Western blotting वेस्टन blotting होती है प्रोटीन के identification के लिए हम वेस्टन blotting का यूज करते हैं अब कुछ इनके between आती है ब्लोटिंग टेकनिक्स होती है तो वेस्टन ब्लोटिंग के पहले हम अगर बात करें तो वेस्टन और नदर्ण के बीच में एक ब्लोटिंग टेकनिक होती है जो कि न नौर्थ वेस्टन के नाम से होती है अब नौदर्ण किसके लिए होती है और वेस्टन के प्रोटीन के लिए तो जो नौर्थ वेस्टन होगी तो इनी से रिलेटर चीज़े तो बताएगी तो यह बताती है प्रोटीन और आर ने के रेशियो को यहां पे सारे साइंटेस्ट जिन्हों ने इसको डिस्क वर किया है सारी टेक्NIक्ड सो उनने भी नाम में भी दिया हुआ यहां पere इन्हें से इकमात्र ऐसी टेक्क्निक कहें जिनका जो स्यंटेस्स थे उनका भी वही था बढ़कित्र के निमतों ख़ेरिए को चलिए अब हमने देख लिया नॉर्थ वेस्टर प्रो्टीन और अरणे का इंटरक्शं अब आता हैं साउथ और वेस्टर के बीछ में साउथ साउथ वेस्टर अब साउथ ब्र特 जो होता है करें यह होता है डिने और प्रोंटीन के बीच के टेक्शन के लिए तो यह क्यार ढ़ी करेगा यह करेगा डिने और प्रोटीन के बीच का इंट्राक्शन पतलवाता है गाईज एक कन्फ्यूजिंग चीज है लेकिन उसको याद रखना जरूरी है साउथ वेस्टन और इलेक्रोफोरेटिक अब अगली टेक्निक है क्या करती है और एक है फार इस्टन होती है वह टेक्निक बिताती है लिपिड और पोस्ट ट्रांसलेशनल मोडिफिकेशन्स जो हो रहें उनके बीज के इंटराक्शन को उमीद है यह जो ब्लॉटिंग कमपास यहां पर दिया है आपको समझ आया होगा और इससे काफी कुछ आपको हेल्प भी मिलने वाली है जहां तक मैं समस्क्राइब तो चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे अब है हमारा में टापिक जो की हम पढ़ने वाले हैं सदन ब्लॉट वो स्टार्ट होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सदन ब्लॉट को असदन ब्लॉट वोड एन लबरेट्री मेथ्था फहली बात थो यह लबरेट्री में चलिए लैब में आप जो कांद रहे हैं उसमें आपको डीने का अगर अगर इंटिफिकेशन करना है तो इस तेक्निक की मदद से आप कर पाते हैं अब क्या है लबरेट्री मेथड पर वहां पर बहुत सारी चीज़ होती है तो उसमें से अपना वाला अइंड करके निकालना होता है कि इसमें से मेरा वाला डिएने कौन है तो उसके आप यूज करेंगे प्रोब की मदब से डिटेक्शन देगा यहां पर प्रॉसेस की हम बात कर रहे हैं कि प्रॉसेस कैसे होती है किस तरीके से होती है तो अब हम प्रॉसेस पर आगे बढ़ते हैं एक रेस्टिक्शन एंजाइम का यूज किया जाता है डी एने सेंपल को फ्रेग्मेंट्स में कट करने के लिए आपके पास तो पूरा का पूरा डी एने मॉलीकूल है इसको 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 टुकुड़ें में बातना होता है आपको करने होते हैं आपको जब छोटे ठ्रपेट करें हैं कि अब फ्रेक्र 설क साथ करते हैं से आउंट्पीधी चल esis hybrid देने स्थिउक्षा Bye शुदन होते हैं जही अब मेंट्य zipper डि ए अब आपने जल पर अपको निकल लिया आपको पता चल गया कि आपका कौन सा डियने कहां पर है अप क्या करेंगे आप अपने डियने फ्रेग्मेंट्स को सरफेस पर किसी मेंब्रेन प्रोब को डाला जाता है प्रोब क्या होते हैं छोटे-छोटे से लेकिन इनमें या तो कोई भी रेडियो एक्टिव टैग या फिर कोई केमिकल टैग लगा होता है जिसकी मदद से आप आसानी से पहचान पाते हैं कि आपका जो डियने ओफ इंट्रेस्ट है वो कहां पर है इस दी प्रोब बाइंड अगर जो प्रोब है वो मेंब्रेन से बाइंड कर जाता है दिन दी प्रोब सीक्वेंस इस प्रेजेंट इन दी सैंपल तो पता चल जाता है कि जो आपका प्रोब का सीक्वेंस है वो सैंपल में प्रेजेंट है एक बार मैं आपको खुद से समझान की कोशिश करते हूं जैसे कि हमारा यह यहाँ पे यह फ्रेग्मेंट है ऐसा तो नहीं होता मैंने गंदा सा बनाया बढ़ काम चला है यह हमारे डीने फ्रेग्मेंट है वह आप क्या करते हैं कोई भी यहाँ पे आप रेस्ट्रिक्शन एंजाइम लेते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का काम होता है कि आपके डीने को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर दे यह का करेगा डीने के छोट-छोटे से टुकड़े बना देगा अब आप क्या करते हैं, नेक्स्ट स्टेप आप लेते हैं, जेल इलेक्ट्रोफोरेस करवाते हैं लिएपके vrij एक हमां मुझत ऊफ大家 heavily सुप अलेपकTr came sky का इन्सकालिा जरी एलेक्ट्रोफर्सेंग क्या होती है अपसंवी को पता होगी कि जरी सक्रोफप्रेस का यूज किया जाता है DNA की bands को separate करने के लिए यह कुछ इसमें जेल होता है जिसमें कि कुछ बनी होती है इसमें आप अपने सैंपल को लोड करते हैं अपना सैंपल लोड कर देंगे फिर यह अपने molecular weight के हिसाब से धीरे धीरे आगे बढ़ता है और यहां पर एक लाइडर डीने यूज करते हैं जल अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो मैं पहले ही वीडियो डाल चुकिए आप उसको देख सकते हैं यह टेक्निक ऐसी है होती है इसलिए मैंने इसको पहले ही डिसक्स किया है तो डीने लैडर क्या होता है कुछ सेगमेंट होते हैं जिनके हिसाब से पता है कि किस बैंड पे कितने कितने कीबी का डीएने मोलिकुलर वेट तो नहीं हो सकते, इसमें बेसपेर्स होते हैं कितने बेसपेर्स का आपका डिय։न यहाँ पर प्रेसंट यह डियने चरुदर नेपर्द से कि अब आप क्या करते हैं मेंब्रेन को धीर से इसके उपर से रखते हैं और आपके डीने के जो फ्रेग्मेंट्स होते हैं छोटे-छोटे वह एज इस इस पर आ जाते हैं अब आपके membrane पे आपके fragments आ गए हैं यह जैसे कि यह माना की membrane है और इस पे आपके fragments आ गए हैं अब आपको क्या करना है आपको जो dna चाहिए जो आपका gene of interest है आपको उससे related कुछ probe बनाने होगे यहां पे आएंगे प्रोब को, प्रोब क्या होते हैं चोटे-चोटे से नुकलियोटाइड सिक्वेंसे मैंने पहले भी बताया, यह specific होते हैं, आपको जैसे ATG, यह base pair चाहिए, आपने इस base pair का एक प्रोब बनाया, इसको chemical से या किसी radioactive material से टैक कर दिया, अब आपने यहां पे वो गौश हो जाए अब गौश कर दिया फिर आपको क्या करना रहता है आप यह देखते हैं कि जो मेंब्रेन है आपकी मेंब्रेन पे आपके जो DNA बैंड्स ने हैं वहां पे आपको फ्लोरीज़ सेंस सिगनल मिलेगा फ्लोरीज़ या रेडियोक्टिव मैटीरियल जो भी आपने टैग किया है वह जाके उससे बाइंड कर जाएगा और जो भी इंडिकेशन उसका अगर फ्लोरीज़ है तो फ्लोरी सेंस देगा, केमिकल टैग है तो वो उस तरीके की रियक्शन देगा, अब आपको पता चल जाएगा कि यही आपका DNA है जिसको आपको आइसोलेट करना है और फिर आप इस DNA को आइसोलेट कर लेते हैं, आइडेंटिफाई करके इसको आइसोलेट कर पाते हैं, तो यह ओवर्व्यू है प्रोसेस का, कि exactly प्रोसेस में हो क्या रहा है, तो चली हम वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, तो यह हमने देख लिया, कि किस तरीके की प्रोसेस चल रही है, अब यहाँ पर मैंने एक ओवर्व्यू बना के भी रखा है, हाला कि मैंने कोशिश की है कि मैं खुब से समझाओं आपको तो शायद बितर समझ में आये, बट फिर भी मैं समझाना चाहूंगी कि यहाँ पे आपने डियने लिया, डियने का रेस्टिक्शन डाइजेशन कराया है, किसी भी आपका जो रेस्टिक्शन एंजाई में उससे, छोटे-छोटे से डियने इलेक्ट्रोफोरेसिस की मदद से सेपरेट कर लिया, जब आपके फ्रेग्मेंट्स सेपरेट हो गया, तब आपका जो डियने उसको छोटे सिंगल स्टैंडर्ड डियने में कनवर्ट कर लेते हैं, डिनाचुरेशन की प्रोसेस होती है यहाँ पे, जो कि मैने ये स्टेप अ अब इनको क्या करते हैं जल से मेंब्रेन पे ट्रांसफर कराते हैं मेंब्रेन पे आपके फ्रेग्मेंट्स ट्रांसफर हुए ट्रांसफर होने के बाद में क्या करना रहता है आप इस पर प्रोब को एड़ करते हैं अब प्रोब एड़ करने के बाद इसमें एक ट्रांसफर ब बाइंड नहीं हुए हैं उनकी वाशिंग कर देते हैं और अगर आप यहां पर समझाना चाहूं कि प्रोब पिंग कलर का है तो यहां पर आपको इंडिकेशन मिल जाएगा कि यह पिंग कलर का दिख रहा है यही आपका जो डियने आप आइसोलेट करना चाहते हैं वह यही है कि यहां पर पिर से एक पाल आपशना कर दो कर दो कि आपना है यहां पर पिर से एक आपको कर दो आपको डाया है